हेलो दोस्तों वेलकम बैक कुछ देश की सबसी बड़ी वहां निर्मात कंपनी सुजू की अपनी मारूती 800 का नहीं जन्रेशन वेरियंट लॉंच करने वाली है पूरी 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 वेरियंट थी इसके अदर आपको जिरो स्टार सेफेडी मिलती थी युमात volcanic से लाउंच करेगी और मारूती सुजु की मौजुदा आल्टो 800 के जो मौजुदा सुजु की आल्टो 8800 के मौजुदा लाइनप से रिप्लेस करेगी मारूती सुजु की अपने ओल नी मोडल को भारती सड़कों पर लगातार टेस्टिंग कर रही है कंपनी ने इसके कॉड़नेम और कंपनी इस सा कोड़नेम वाई ओ एम रखा है और मारूती 100 को टेस्टिंग के दोरण काफी हदा इसपोट किया चुका है हुआ मारूती 800 की test दी लगातार चल रही है और पलता करता है कि आल्टो को एक बहुत बहुता तरीके से लॉंच होने वाली है और मारूदी सुजुटी अल्टो को इस साल भारती वजार में लॉंच कर देगी और कंपनी इसका नैस्ट वेरियन लेके आरी जिए बहुत ही आदा सांदर होने वाला है और रिपोर्टर्स के मताबिक मारूदी अल्टो के अंदर आपको सांदार प्लैटफॉम पर इसको बीस किया जाएगा और निव मारूदी एट मिट को आर्ट एक मोडिफाई प्लैटफॉम के वर्दन पर बनाया जाएगा और उसके साथ में इसके अंदर काफी जादा हाईटेफ फीचर्स भी दिये गए हैं और न आपको निया cng option ही मिलने माला जिसका average I think 30-35 km तक का हो सकता है और गेर बॉक्स की बात करें तो इसके अंदर आपको 5-speed manual और 5-speed automatic transmission देखने को मिलेगा और अगर ब्रिक्स की बात करें इसके अंदर आपको डुवल डिस्बेग देखने मिलेगी जिए आपको फ्रेंड मिलेंगे और अगर बात करने इसके dimensions की तो इसके अंदर आपको length मिल जाती है 345 mm और इसकी width है और इसकी width है 1555 mm और इसकी height होने वाली 1475 mm और इसका wheelbase होने वाला है इसका wheelbase wheelbase होने वाला है 236 mm और इसकी weight होने वाला है 1185 kg और इसकी fuel capacity होने वाली 35 liters की और अगर आप इसके pricing की बात करी जाए तो इसका price सुरू होने वाला है 2.99 lakhs शुरू होकर यह 4 lakhs पीच तक मिल जाती है तो चलिए आज की video में से बितना हैं तो चलते हैं